कि नमस्कार विद्धियारतियां मैं जैस्वन सिंग टाइनी टॉट्स पब्लिक सेनर शेक्ने स्कुल बार्डमेर के आप सभी का हार्दिक श्वाबित करता हूं तो आज कक्सा बार्वी विशे हिंदी की पुस्तक प्यूस प्रवा का परतामध्याय का अंतिम पहर उसके बारे में अपन चानकारी हासिल करेंगे तो चले कहानी का अंतिम पहर जो आज कहानी समामत होने वाले हैं तो चले कहानी के अंतिम पहर की तरफ 25 वर्ष बीट गए अब लहना सिंह नंबर सितत्त राइफल में जमादार हो गया है उस बात को वे पूरे 25 वर्ष हो गए उस बात को बीते आज 25 वर्ष का समय हो गया है कौन सी बात जिस दिन 8 वर्ष की लड़की और 12 वर्ष का लड़का चौक बजार में मिले थे उस बात को पूरे 25 वर्ष हो गए आज लहना सिंह सिततरवी बटालियन में जमादार के रूप में नुकत हैं वह आज जमादार बन गया है उस आठ वर्ष की कन्या का ध्यान ही न रहा उस आठ वर्ष की कन्या का अब लहना सिंह को ध्यान ही न रहा न मालूम वह कभी मिले थी या न मिले न मालूम वह कन्या कभी उस बालक से मिले थी या फिर नहीं सारी बातें इस भागदोड बड़ी बड़ी जिंदगी में लेना सिंग भूल गया साथ दिन की चुट्टी लेकर जमीन के मुकदमे की प्यारवी करने वह अपने गर गया था वहार एजिमेंट के अपसर की चुट्टी मिली की फोजलाम पर जाती है फोरन चले आओ लेकिन वहां पर पहुंचने पर पिछे से रेजिमेंट के बड़े अपसर की चुट्टी लेना सिंग के नाम आई कि फोजलाम पर है सिग्र चले आओ फोज लड़ाई लड़ने के लिए जा रही है युद्ध चिड़ गया है युद्ध अरंब हो गया है शिग्रह अपने कांव से यहां पर युद्ध के लिए लोट आओ साथ ही सुबेदार हजरा सिंग की चिट्टी भी मिली मैं और बोदा सिंग भी लाम पर जाते हैं साथ में सुबेदार हजरा सिंग और बोदा सिंग की भी चिट्टी मिली क्योंकि वह दोनों भी गाउं आए हुए थे और हजरा सिंग का और लेना सिंग का गाउं पास-पास में था तो सुबेदार की चिट्टी आई लेना सिंग के नाम की हम बोदा सिंग और मैं भी गाउं आए हुए हैं दोनों तीनों साथ में चलेंगे लड़े लड़ने के लिए कि लोड़ते हुए हमारे गर होते जाना और कहा कि लोड़ते हुए हमारे गर की तरफ से आना ताकि हम साथ में चलेंगे सुबिदार का गाउं रास्ते में पढ़ता था और सुबिदार उसे बहुत चाता था सुबिदार का गाउं जब लेना सिंग पहुज के दर्फ जाएंगे तो बीच में पढ़ता था लेना सिंग सुबिदार के वहां पहुंचा जब चलने लगे तब सुबिदार बेड़े में से निकल कर आया जब रवान की ओरेती लड़ाई लड़ने के लिए जाने वाले थे इतने में बेड़े में से निकल कर सुबिदार आया और बुला हे लेना सुबिदार ने तुमको जानती है बुलाती है ये लेना सिंग सुभिदार ने तुम्हें जानती है तुम्हें पुकार रही है जा मिला जा अपनी सुभिदार ने से मिला लेना सिंग बीतर पहुचा सुभिदार ने मुझे जानती है कब से तो जब अजरा सिंग ने कहा कि लेना सिंग सुभिदार ने तुझे जानती है तो लेना सिंग ने कहा कि कब से जानती है रेजिमेंट की क्वाटरों में तो कभी सुभिदार के गर के लोग रहे नहीं रेजीमेंट के जो क्वाटर बने हुए हैं उनमें कभी सुभिदार के परिवार के लोग रहे नहीं फिर मेरे को सुभिदार ने क्या से जानती दर्वाजे पर जाकर मत्था टेकना और दर्वाजे पर जाकर मत्था टेकना कहा असिस सुनी लेना सिंग चुप मुझे पैचाना नहीं अब लेना सिंग जोई घर में गया तो सामने एक मैला खड़ी थी सुभेदार में खड़ी थी उसने लेना सिंग से कहा मुझे पैचाना तो लेना सिंग का जवाब आया नहीं तो फिर वो कुछ बीती बातों को इसपष्ट करते हुए लेना सिंग का ध्यान अपनी और खिचती यह कहती है तेरी कुडमाई हो गई दत कल हो गई देखते नहीं रेस मी बुटों वाला सालू अमरिस सर में वगेर वगेर एने बीते समय की बातें उसने सुविदार्नियने सामने लाई तब लेना सिंग को कुछ याद आने लगा बावों की टकराट से मुर्चा हुटी करवट बदली पसली का गाव बै निकला यानि भावों की टक्राहट से उस गायल अवस्ता में पड़े लेना सिंग की मुर्चा हटी यानि भावों की ऐसी उआ पोह थी भावों की ऐसी टक्राहट की ये सपना चल रहा है बेयोसिक ये हालत में लेना सिंग पड़ा है और उस अवस्ता में उसके मन में एक सपना चल रहा है बीते समय की बातें उसके ज्यान में आ रहे हैं बीते समय की बातें उसके मन में इसपश्ट होती जा रहे हैं और इतने समय के दर्म्यान उसकी मुर्चा हटी उसकी बेहोसी की नीद खुली और जोई उसने करवट बदली पसली का घाव बै निकला और जोई आग खुली करवट बदली और उसका पसली का घाव बै गया क्योंकि पसली में एक गोली लगी थी गोली से घाव गैरा हो गया था और जो हिं उसने करवड बदली तो उस गाव मैंसे रक्त का रक्त की धारा बेने लगी सवपना चल रहा है सुभिदार ने कह रही है मैंने तेरे को आते ही पैचान लिया सपना चल रहा है और सुभिदार ने कह रही है मैंने तेरे को आते ही पैचान लिया हे लेना सिंग मैंने तुझे आते ही पैचान लिया सपने में सुबिदार्णी और लेना सिंग आपस में बाते कर रहे हैं और ये सपना चल रहा है एक काम कहती हूं मेरे तो भाग भूट गए वो लेना सिंग से कहती हैं एक काम तुझे सौंपती हूं एक जिम्मेदारी तुझे स्वांपती हूँ और आगे क्याती हैं मेरे तो बहग्याई फूट गए मैं तो नेगोडी हो गई हूँ सरकार ने बहादूरी का किताब तो दिया है लायलपूल में जमीन भी दी है आज नमक हलाली का मौका आया है सरकार ने इस जंग में बहादूरी दिखाने के लिए मेरे परिवार वालों को मेरे को बहादूरी का किताब दिया है और लायलपूर में जमीन भी दी है आज नमक हलाली का मौका आया है पर सरकार ने हमतीमियों की एक गगरिया बल्टन क्यों न बना दी जो मैं भी सुविदार जी के साथ चली जाती है अब लेना सिंग के साथ में उस सुविदार ने का पुत्र उसका पती लड़ाई लड़ने के लिए जाने वाले है तो उससे पुर्व वह अपने भावों को साजा करती है बया करती है लेना सिंग से कहती है कि मेरे तो भाग्य ही फूट गए क्योंकि मेरा एक मात्र इकलोता पुत्र है और मेरा पती दोनों युद्र लड़ने के लिए जा रहे है साथ तक युद्र का कारी रहे वापिस उनको लोटना नसीब हो या नहीं हो लेकिन करूं तो करूं क्या मेरा एक ही बेटा है और मैं चाती हूँगी वो बेटा भी अपनी मात्र भुमी के लिए कुछ अपना करतरिय अदा कर सके इसलिए फौज में मैंने उसको भरती किया पती जो युद्र भुमी में जा रहा है वापिस लोटे नहीं लोटे ऐसी मन में कलपना है उसके आ रही है ऐसी बाते वो सुबेदार ने लेना सिंग से बया कर रही है और कहती है कि कास मैं भी फौज में बढ़ती हो जाती कास सरकार ने ऐसी यूजना चला दी होती जिसमें महिलाओं की अलग से परटन हो महिलाओं के अलग से फोज हो और महिलाओं अपने पतियों के साथ में इस देश सिवा के कारियों में सलगन हो जाती कास ऐसी फोज सरकार ने बनाई होती लेकिन हम करें तो भी क्या करें हम अपने पतियों के साथ में युद लड़ना चाहती थी लेकिन ऐसा मौका सरकार ने हमें दिया नहीं क्योंकि महिलाओं की फौज सरकार ने बढ़ाएं और एक बेटा है फौज में बढ़ती हुए उसे एक बरस ही हुआ है और आगे कहती है कि मेरा एक मात्र एकलोता बेटा है फौज में बढ़ती हुए एक बरस ही हुआ है उसके पिछे चार आउर हुए लेकिन इसके पिछे चार आउर हुए पर एक भी नहीं जिया उस बोदा सिंग के पिछे चार पुत्रों को मैंने जनम दिया लेकिन एक भी जीवित नहीं रहा और इतना कहते हुए सुबेदार में रोने लगी अब दोनों जाते हैं अब मेरा पुरा परिवार इमान लो आप क्योंकि पती और मेरा इकलोता पुत्र युद भुमी में जा रहे हैं युद लड़ने के लिए जा रहे हैं मेरे भाग तुम्हें याद हैं अब मेरे भाग्य जो होगा सोदेका जाएगा युद के लिए जाना तो पड़ेगा लेकिन मेरा परिवार कहो मेरा सब कुछ कहो जो बेट्या और पती हैं और वही मुझे चोड़कर युद लड़ने के लिए जा रहे हैं तुम्हें याद हैं एक दिन तांगे वाले का गोड़ा दई वाले की दुकान के पास बिगड गया था लेना तुम्हें बीती बातें याद हैं एक दिन तांगे वाले का गोड़ा दई वाले की दुकान के पास में बिगड गया था तुमने उस दिन मेरे प्राण बच्चाय थे तुमने उस दिन मेरे प्राणों की रक्षा की थी अपने जान की परवा किये बगेर तुने मेरे प्राणों को बचाया था आप गोड़े की लातों में चले गए थे और मुझे उठा कर दुकार के तक्ते पर खड़ा कर दिया था स्वयम तो जिन्दगी को दाओं पर लगा कर गोड़े की तांगों में कुछलने के लिए चले गए थे लेकिन मुझे एक साइड़ंग से उस गोड़े की तांगों के बीच से सुरुक्षित उस दुकान के तक्ते पर खड़ा कर दिया था तो ऐसे ही इन दोनों को बच्चाना जिस तरसे तुने मेरे प्राणों की रक्षा की थी जिस समय मेरे प्राण संकट में थे जब मैं गोड़े के पाउं से कुछली जाने ही वाली थी तुने तुरंत अपने प्राणों को जोकिम में डाल कर मेरे प्राणों को बचाया था तुने मुझे सुरक्षित इस्तान पे लाके खड़ा या था ऐसे ही मेरे पती और मेरे पुत्र की रक्षा करना जैसी रक्षा तुने बीते समय में मेरे प्राणों की की थी अब मेरे प्राण से कई गुना ज़्यादा जिनका मोल है वो मेरे पती के प्राण, मेरे पुत्र के प्राण उनके प्राणों की तु रक्षा करना सुभिदार नी लहना सिंग से क्याती है यह मेरी विक्षा है, यह तुझसे मेरी विक्षा है मैं तेरे से विक्षा मांगती हूँ, मेरे पती के प्राणों की, मेरे पुत्र के प्राणों की तुम्हारे आगे आँचल पसारती हूँ, तेरे सामने में अपना आँचल पसारती हूँ मुझे बिख्षा देदे, मुझे मेरे पती, मेरे पुत्र के जीवन की बिख्षा तु देदे, मेरे तेरे सामने भीक मांगती हूँ आंसल पसारती रोती रोती सुभीदारनी ओवरी में चली गई ऐसा कहते कहते रोते रोते सुभीदारनी गर में चली गई लेना भी आंसु पोँचता हुआ बहर आया ऐसी दुखांत भरी बाते सुनकर लेना सिंग के आँखों में असरु धरा अनवरत बहने लगी और लेना सिंग आसु बोस्ता हुआ बाहर आगया वजीरा सिंग पानी पिला दो उसने कहा था और इतना गेहकर पुनह वही रट लगा के वजीरा सिंग पानी पिला दो उसने कहा था